आने वाली सदिया माफ नहीं करेगी, आप बड़े बड़े इस्ताहर छप वाओ, तो अख़बारों के चार पन्ने रंग दो, फलाना थैंक्यू, सर, इपिहास को थैंक्यू कहने का मौका मिलना चाहिए। The next speaker is Professor Manojja, Professor Manojja. शुक्रिया वाइस चेर्में साब, कोई भाशन की शकल में नहीं है, एक शोक संतप्त गनतंत्र के एक अधना नागरीक समझिये, या एक जन प्रतिर्दी समझिये, उसकी योड़ से कुछ बातें कहीं जा रही हैं, और सबसे पहले, माफी नामा उन तमाम लोगों को, जिनकी भी हम एक नॉलेज नहीं कर रहे हैं, जो हम जान ही नहीं है को मारे गए, तो ये माफी नामा सर सर्क मेरा नहीं है, मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि मई के महिने में मैंने छे आर्टिकल लिखे, संसर चल नहीं रही थी, कहां अपनी शिकायत ले जाते, किस से कहते, लोगों के नाम भेजना चाहिए, जिनकी लाश गंगडा में तैर रही थी, किसी ने कह दिया ये, किसी ने कह दिया वो, सर्थ दूसरी चीज, मैंने कई कल सेक्रेटी जनरल साब से भात करने की कोशिश की बांकी जग़ दी, किसी दो सत्र के बीच में सर्थ, पाचास लोगो लोगो नहीं है, ये पीरा व्यक्तिगत है, आकड़ा मैं नहीं कहना चाहता हूँ, मेरा आकड़ा, तुम्हारा आकड़ा, अपनी पीरा में आकड़ा ढूड़िये, एक व्यक्तिग नहीं है इस देश में, इस सदन में, सदन के बाहर, उस सदन में, जो ये कहे कि उसने किसी जानने वाले को ना कोया हूं, सर पी राप कह सकता हूँ, ऑक्सिजन के लिए लोग फून करते थे, हम अरेंज नहीं कर पाते थे, लोग समाझते हैं सांसा पिछा देगा, ना सौट फौन में, पूरे दिन में, शाम को बैटके देखते थे, सक्सेस रेक दो, सक्सेस रेक टी, ह हमको कौन सा आकड़ा कोई बताएगा साथ हमको किसी आकड़े की बात नहीं करनी है हमें देखना है कि जो लोग गए वो जिन्दा दस्तावेच छोड़के गए हैं हमारे फेलियर का मैं आपकी बात नहीं कर रहा है आप कहेगा सतर साल में कुछ नहीं हुआ मैं उसमें जाना ही नहीं चाहता ये कलेक्टिव फेलियर है साइटालिस से लेके अब तक की सारी जर्ठारों का क्या बना दिया हमने मुझे पता नहीं था कि अस्पताल और अक्सीजन का क्या रिष्टा होता है सर इमांदार इसे कहता हूँ मैं मेडिकल बैग्राउंड से नहीं आता हूँ सुपार से लोगों को दिखता था आक्सीजन आक्सीजन मैं तो रभाईयों के नाम तक शुरू में सर फननसियेशन चेकी है कि कैसे उचारन करूंगा ये हालत है और तब हम आक्रों की बात कर रहे हैं तब हम ये बात कर रहे है थैंक यू फलाना साहब चिलाना साहब सर में यहां से निकलता हूँ बड़ बहुत बड़ा बिग्यापन लगा हुआ है मुफ्त बैक्सिन मुफ्त राशन मुफ्त इलाज सर एक मिनट मैं मैंने किसी मैं प्लीज मैं किसी दल की और से आज नहीं बोल रहा हूँ मैं तावे के साथ कहता हूँ मैं लाखों लोगों की और से बोल रहा हूँ जो यहां बोलना चाते हैं अब मेरी बात सुगी आज शिकाट नहीं कर रहा हूँ आप से यह वेलफेर स्टेट है ना एक सागुन की टिकी अगर कोई गरीब गाउं में खरीद रहा है ना सर तो आडानी अंबानी के बरावर का करदाता है आप उसको कह रहा हूं मुफ्ट, मुफ्ट वैक्शिन, मुफ्ट इलाज, मुफ्ट राशन नहीं साब कुछ मुफ्ट नहीं है, उसका स्टेक है इस वेलफेर स्केट का कमिट्मेंट है, उसको आप डिनाइगरेट मत करिए डेमॉनाइज मत करिए, उसे बाना मत बनाईए, ये आगरा है मेरा सर, मैं इसे पहले की कुछ और बाते कहूं, मेरे पास सभी वक्त है सर, इस कोरोना को मैं भी मानता हूं मेरे पुर्व के बता कुछ कह रहे थे, ये चैलेंज है हमारे लिए सर, बहुत बड़ी बड़ी बात है, नए ने कानून की हो रही है, राइट टू हेल्थ की बात को नहीं करते है हम लोग, राइट टू हेल्थ, स्वास्त काधिकार, उस ये अस्पताल की मजाल नहीं होगी, कि वो इस खिलवार कर पाए, उस राइट टू लाइट का, करना नहीं चाहता है, राइट टू वोग, उस पर कान करिए, पॉपिलेशन को लेकर के बहुत बाते हो रही हैं, सहाब, डिमोग्राफिक और डिमोग्राफर्स को छोड़ ये, बना संसलिस्ट भी ज्यान है, लेकिन ये हम कर सकते हैं, इस सदन और उस सदन में, राइट टू लाइफ, राइट वोग पहले इसलेशन लाइए, ताकि कोई आपदा आए, अभी तो हमारे लीडर अफ हाउस नहीं नहीं बने हैं, उनसे मैं कहता जब वो रेल मंत्री थ इसी कोरोना काल में, मैंने लगातार आवाज उठाई, कोई सुनने वाला नहीं है सर, कोई नहीं सुन रहा, अगर आप सांसत की नहीं सुन रहे हैं, तो जो छोटे आधना संविदा वाले नोकडी से रिकाले गए, उसकी कौन सुनेगा सर, एक और अधभु चीज हुई सी को नहीं उपसा भापती महुद है, जब हाकार मचा हुआ था, होस्पिटल के लिए, आईसी उ बेड्स के लिए, दवाईयों के लिए, यह हाकार जब मचा हुआ था, उस तोर में सर, कई चीजें हुई, जिसमें से एक जो महत्वपुन चीज मैं जिसका जिकर करूंगा, उस हा जब हाकार में सरकारें, मैं सिर्फ केंद्र को नहीं कह रहा हूँ, कई राजे सरकारें भी नदारत थी, वो डेर महीना कैसे बिताया है इस मुल्क ने, हमारे सदन के कोई लोग बड़े मुश्किल से बच के आए, हमें नाम नहीं लूँगा, पूरे देश ने वो वक्त कैसे बिताया है, नाइट मेयर की तरह लगता है, सरक डरावना लगता है, एक मेरा स्टूडेंट पढ़ाय हो, वस्थ इस साल का, हॉस्पिटल का बेट जब तक मैंने अरेंज किया, वो दुन्या छोड़के जा चुका थो, मैं इसलिए बार बार इसको किये, इसलिए ये कह रहा ह सर, बस एक मिनट और लूँगा, जो मैं कहना चाह रहा था, सर, एक खत मैंने मिर्तातमाओं के नाम लिखा था, कुछ कर नहीं पा रहा था, बेबसी में एक खत लिखा, जो लोग इस दुनिया से चले गए, उसमें कुछ, मैंने सलाह दी थी सर सरकार से, और ये जो उस बीच में कहा गया, कि सरकारें फेलने की सिस्टम फेल कर गया, अरे साथ ये सिस्टम कों क्या है, बच्पन से सुनते थे कि सिस्टम के पीछे व्यत्ती होता है, सिस्टम के पीछे एक संदचना होती है, अगर वो सिस्टम फेल किया है, चाहे दिल्ली में, या किसी काओं की गलियों तो वहां कि सरकारें फेल के सिस्टम का नाम इसे मत दीजिए तो कि यही वो सिस्टम बनाते हैं और आपको आखरी टुपनी करने दीजाए अपको जजा ताइम दे शुका हूँ मैंने सर बस दस सेकेंड लूगा आज जैहिन बोलने में भी वो खलूस नहीं आ रहा है जो आम द क्योंकि अगर गंगा में तैरती लाशे सर जिंदगी में डिगनिटी चाहिए मौत में उससे बरी डिगनिटी चाहिए हमने अंडिगनिफाइड डेट को विटनेस किया है और अगर हमने इसको दुरूस नहीं किया सर आने वाली सदिया माफ नहीं करेगी आप बड़े खोल लोगों की धन्यवाद डेट बाडी के विहाब पर आपसे माफी मानता हूँ जाहिए हम